हेलो गाइस, मैं हूं कुमार और आप देख रहे हैं Zcreator। और आज इस पार्ट फोर के वीडियो में हम देखने वाले हैं कि कैसे मैंने इस मॉडल को रेंडर किया है Marmoset Toolbag में। लेकिन उसके पहले हम जानेंगे कि कैसे हम इंपोर्ट करते हैं Marmoset Toolbag में। तो मैं माया में आ जाता हूँ और फिर आप देख सकते हो यही मॉडल को मैंने एज अ you know सबको क्लिक और you know हर एक चीज़ को मैंने एक्सपोर्ट किया है। जैसे अगर ये Sergeant है तो इसको फाइल एक्सपोर्ट सिलेक्शन और एफ बी एक्स फॉर्मेट में राइफल को अलग, you know F B X table को uh, अलग से एफ बी एक्स और ये सारे सब कुछ अलग अलग मैंने एक्सपोर्ट किए हैं। आप इस फोल्डर में भी देख सकते हो, uh, मैं जैसे कुछ बियर्ड है तो ये कुछ इस तरीके का बियर्ड है, ये मैंने अलग से एक्सपोर्ट किया है, ये अलग से एक्सपोर्ट किया है। ऐसे करते करते लाइक ग्रास है, हैंड्स है, रेड वुल है, और ठीक है, ऐसे राइफल है, रॉक्स, Sergeant, यानी ये पूरा मॉडल है। कुछ मैंने टेस्ट किए थे और कुछ टेबल है। तो जो भी चीज़ मुझे यहाँ से you know लग रही है कि मैं मुझे एक्सपोर्ट करना है, मैं यहाँ से एक्सपोर्ट करके एंड then फिर मैं Marmoset Toolbag में इंपोर्ट कर देता हूँ। Marmoset Toolbag यूज़ करने में काफ़ी सिंपल है। आप यहाँ पर देख सकते हो, यहाँ पे सीन्स है, ठीक है, आप देख सकते हो रेंडर ऑप्शन है, मेन कैमरा है, स्काई है। तो स्काई में मैंने लाइक ये आ, क्या कहते हैं इसे, एच डी आर आई मैंने यहाँ से लिया है। इमेज में हम सिलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पे मेरे पास कुछ एच डी आर आई है। अगर आप इंटरनेट पे जाते हो और H D R I haven करके टाइप करते हो तो आपको ये साइट पर आपको ये लेकर जाएगा। सो, यहाँ से आप काफ़ी सारे एच डी आर आई यहाँ पे डाउनलोड कर सकते हो। यहाँ पे आप सिलेक्ट करना है हमें एंड then just आप इंडोर, स्टूडियो लाइट, ऐसे सब कुछ आप डाउनलोड कर सकते हो। यहाँ पे देख सकते हो वही चीज़ मैंने यहाँ पर भी ली है, जैसे कि आप Marmoset Toolbag में देख सकते हो। तो यहाँ पे आप देख सकते हो टोमोको स्टूडियो, तो ये चीज़ मैंने सब्सटेंस पेंटर से ली है, जो कि आपको आई थिंक आपके इन्वायरमेंट में मिलेगा। और यहाँ पे यहाँ से भी आप एक्सपोर्ट कर सकते हो एच डी आर आई। अगर आपको जैसे रिजल्ट चाहिए तो राइट क्लिक करना है, एक्सपोर्ट रिसोर्सेस, और फिर यहाँ पर आके सब्सटेंस पेंटर में इमेज में आके एंड then आपको ऐसा कुछ फाइल मिलेगा एंड जस्ट सिलेक्ट करके ओपन करना है तो आपको इस तरीके का इमेज आपको यहाँ पर मिलेगा। तो एक बार H D R I set करने के बाद आपको यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे मोड है कलर, आपको कुछ पहले ऐसे कुछ दिखाई देगा जो कि ब्लर होता है, आप होता है, ठीक है। तो ये एच डी आर आई है। आप यहाँ पे इसको कलर भी कर सकते हो और कोई भी बैकग्राउंड कलर दे सकते हो, ठीक है, इस तरीके का, ठीक है। तो मैं इसको डिफ़ॉल्ट ही रखता हूँ।
और, और फिर आप यहाँ पे बैकड्रॉप ब्राइटनेस कर सकते हो। आई थिंक ये स्काई में वर्क करेगा, ठीक है। तो आप यहाँ पे ब्लर स्काई भी कर सकते हो, एम्बिएंट स्काई आप देख सकते हो कैसे you know उसका रिजल्ट आता है बैकग्राउंड के लिए। यहाँ पे मैं कलर सिलेक्ट करता हूँ, यहाँ पे इसका कुछ ये वर्क नहीं होगा, ये सिर्फ स्काई में वर्क होगा, ठीक है। तो इसको मैं वन ही रखता हूँ, नहीं हाँ वन ही रखता हूँ। और आप यहाँ पे मेन कैमरा भी देख सकते हो जो मेरा, जहाँ से मैं you know ये वर्क कर रहा हूँ, व्यू पोर्ट को you know move, rotate या पैन कर रहा हूँ इस तरीके से। और फिर हम देखेंगे लाइट, आपको यहाँ पे लाइट नहीं दिखाई दे रही है, तो यहाँ पर व्यू है, शायद से आपको व्यू भी नहीं दिखा रहे, दिखाई नहीं देगा क्योंकि ये थोड़ा सा ब्लैक है ऊपर पोर्शन में। फिर मैं यहाँ पे व्यू में आके you know show guides करूँगा, जिसका शॉर्टकट की है कंट्रोल यू, ठीक है। तो आप देख सकते हो यहाँ पे मैंने कुछ लाइट्स लिए हैं। एक्चुअली इसमें बहुत सारे कैमरास भी है, तो मैं कैमरास को एक्चुअली ऑफ कर देता हूँ, ठीक है। तो ये कुछ लाइट है यहाँ पे, मैंने आई थिंक मैं डब्ल्यू प्रेस करूँगा तो ये लाइक ये गिज्मो आ जाता है, तो आप इसको मूव भी कर सकते हो। इसको मैंने लॉक किया हुआ है ताकि ये मूव ना करे, ठीक है। तो और ये कुछ स्पॉटलाइट मैंने यूज़ किया है और ये ओमनी मैंने यूज़ किया है यहाँ पे, ठीक है। तो लाइट क्रिएट करना काफ़ी आसान है, बस आपको यहाँ पे क्लिक करना है, या जो जो आपको लाइक बल्ब जैसा दिख रहा है तो जस्ट इसको आपको क्लिक करना है, एक स्पॉटलाइट आ जाएगा। तो इस स्पॉटलाइट को हम you know कोई भी डायरेक्शन दे सकते हैं इस लाइट को। आप देख सकते हो इसकी ब्राइटनेस हम बढ़ा सकते हैं बहुत ज़्यादा इस तरीके से। और फिर कौन सा शेप होगा, रेक्टेंगल होगा तो रेक्टेंगल होगा, ठीक है। और फिर आप उसके शेप को you know spot to ये स्पीयर, स्पीयर रखता हूँ, स्पीयर डेफिनेटली काफ़ी अच्छा रहेगा। अगर मैं रेक्टेंगल करता हूँ तो ये कुछ रेक्टेंगल ऐसा होता है इस तरीके का, ठीक है। तो जनरली हम इसको लाइक स्पीयर ही रखते हैं। एंड then आप इसकी ब्राइटनेस को कम ज़्यादा कर सकते हो, एंड then डायरेक्शन दे सकते हो, या आप you know यहीं पर आप डायरेक्शन भी, डायरेक्शनल लाइट भी दे सकते हो अगर आपको वैसा कुछ देना है तो। तो ये सन के जैसा बिहेव करता है। मैं ई प्रेस करता हूँ रोटेट करने के लिए, और आप देख सकते हो यहाँ पे शेडो भी आया है। तो डायरेक्शनल लाइट का कोई आ, क्या कहते हैं पोजीशन नहीं, पोजीशन नहीं किए तो भी चलेगा, क्योंकि वो उस सन के जैसे बिहेव करता है। तो जैसे आप रोटेट करोगे उसके अकॉर्डिंग वो लेगा। आप देख सकते हो शेडो भी उसकी मूव हो रही है, ठीक है। तो डिपेंड करता है आपको शेडो कास्ट करना है या नहीं। तो ऑफकोर्स हर एक लाइट से जो है शेडो कास्ट होता ही है। तो अगर मैं ऑफ करूँगा तो आप देख सकते हो वहाँ पे शेडो नहीं जनरेट होगी।
और फिर आगे देखते हैं डायरेक्शनल है और फिर ओमनी लाइट है। ये ओवरऑल लाइट, अगर आप लाइटिंग करते हो तो आपको आइडिया रहेगा कि ये कैसे वर्क करता है। आप यहाँ पे उसकी ब्राइटनेस चेंज कर सकते हो, you know, या फिर आप इसकी लाइक रिम लाइट आप यहाँ पे दे सकते हो अगर आपको ऐसे कुछ देना है और कैमरा में you know इस तरीके से फिट करना है, या आप कलर भी चेंज कर सकते हो अगर आपको कुछ स्पेसिफिक कलर देना है इस तरीके का, तो एक टोन आ जाता है उसके अंदर। शायद से थोड़ा ब्राउनिश टोन दे देता हूँ मैं इस तरीके का, और थोड़ा कुछ ऑरेंज टोन है। सो you know आप यहाँ पे लाइट के साथ you know काफ़ी कुछ कर सकते हो। यहाँ से ट्रांसफॉर्म भी है, जैसे आपने ट्रांसफॉर्म किया। और फिर यहाँ पे आप देख सकते हो लाइट के यहाँ पे ताले जैसा है, ये लॉक है। एक, एक बार आपने यहाँ पे क्लिक किया एंड then वो लॉक हो गया। आप इसको मूव ना ही रोटेट कर सकते हो, ठीक है। और अगर आपको लगता है कि ये बहुत ज़्यादा you know view port में ये सब मुझे नहीं दिखाई देना है, तो व्यू में आके आप शो गाइड्स को ऑफ कर सकते हो, जिसका शॉर्टकट की है कंट्रोल यू, तो वो सब कुछ ऑफ हो जाएगा। आप कैमरा भी देख सकते हो, मैं कैमरा को भी ऑन करता हूँ। आप देखोगे कि व्यू और शो गाइड्स करता हूँ फिर से, तो ये सारे सब कुछ कैमरा है जो कि मैं आपको आगे बता, बताने वाला हूँ। तो अगर आपको यहाँ पे कुछ डिलीट करना है तो जस्ट आपको you know कुछ भी कैमरा या लाइट आपको डिलीट करना है तो जस्ट आपको क्लिक करना है और जस्ट डिलीट प्रेस करना है, तो वो डिलीट हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पर आप देख सकते हो टर्न टेबल लिखा हुआ है, इसके अंदर जो है काफ़ी सारे मॉडल्स है जो मैंने एक्सपोर्ट किए थे, जैसे मैंने आपको बताया था फोल्डर में मेरे सारे you know थे, वो सब कुछ मैंने यहाँ पे इंपोर्ट किया और उसकी पोजीशन भी लगभग वहीं पर है जैसे माया पे है, ठीक है। एंड then हमें क्या करना है, मान लेते हैं ये नहीं है अभी फ़िलहाल के लिए, तो यहाँ से बाहर निकालने के लिए मैं इस रॉक से लेके शिफ्ट पकड़ के मैं बियर्ड तक क्लिक करता हूँ और मैं क्लिक और ड्रैग करता हूँ। आप देख सकते हो ये वीडियो कैमरा के अंदर आ, आ रहा है, आप देख सकते हो वहाँ पे ग्रीन लाइन है, लेकिन अगर आप थोड़ा लेफ्ट पर जाओगे तो वो आप देख, देख रहे हो कैसे स्नैप हो रहा है ये ग्रीन कलर। तो इसका मतलब है ये वीडियो कैमरा में जा रहा है फोल्डर के। अगर आप थोड़ा सा लेफ्ट पे जाते हो तो ये बाहर आ रहा है, ठीक है। तो आपको बाहर लेना है। मैं आपको फिर से बताता हूँ, अगर मैंने वीडियो कैमरा में किया तो वो वीडियो कैमरा के अंदर चले जाएगा, ठीक है, जो हमें नहीं चाहिए, ठीक है। तो क्या करना है, हमें जस्ट क्लिक करना है। आप देख सकते हो यहाँ पे दो ग्रीन है, एक लेफ्ट साइड पे ग्रीन है और एक राइट साइड पे ग्रीन है, ठीक है। तो जैसे मैं माउस कर्सर हिलाता हूँ लेफ्ट साइड पे तो और मैं छोड़ देता हूँ तो ये बाहर आ जाता है, ठीक है। और इस टर्न टेबल को मैं डिलीट कर देता हूँ। अगर मुझे टर्न टेबल फिर से चाहिए तो मैं इन सबको पकड़ता हूँ, सारे आ, सारे इनको पकड़ता हूँ और फिर मैं यहाँ पे आप देख सकते हो टर्न टेबल का ऑप्शन होगा जो कि है यहाँ पर मिलेगा आपको सीन में ऐड ऑब्जेक्ट और टर्न टेबल, ठीक है। तो ये टर्न टेबल में जो है आ जाएगा। आप यहाँ पे देख सकते हो टाइमलाइन है और अगर मैं यहाँ पे प्ले बटन करता हूँ तो ये टर्न टेबल जो है शुरू होता है, ठीक है। ये आपको कुछ कैमरा दिखाई देगा जो ऊपर से नीचे जा रहा है। ये सब कुछ मैं कैमरा मैंने बनाया है Marmoset Toolbag में, तो मैं आपको थोड़ी देर में बताऊंगा कि ये कैसे इसे हम Marmoset Toolbag में एनिमेट करते हैं। अब हम थोड़ा यहाँ पर ध्यान देते हैं मटेरियल्स की तरफ। तो मैं आपको कुछ करके बताता हूँ। पहले तो मैं ये गाइड्स ऑफ कर दूँगा जो ये कैमरास है, ठीक है। तो सॉरी व्यू में गाइड्स ऑफ, ठीक है। आप यहाँ पर देख सकते हो प्लस यहाँ पे डुप्लीकेट मटेरियल, यहाँ पे कुछ क्रिएट मटेरियल आप यहाँ पे कर सकते हो, जहाँ पे आप क्लॉथ है, डिस्प्लेसमेंट है, ग्लास है, हेयर है, मेटलनेस है, स्किन है, स्पेकुलर है। आप यहाँ पे ग्रुप फोल्डर भी बना सकते हो, ठीक है। यहाँ पे आप कुछ मटेरियल डिलीट करना है तो डिलीट भी कर सकते हो, ठीक है। और यहाँ पर आप आओगे, यहाँ पे देख सकते हो ये प्लस माइनस है, तो जैसे मैं इसको माइनस करता हूँ तो इस तरीके का, अगर आपके पास बहुत सारा मटेरियल है तो आप इसको छोटा करके आप यहाँ पर you know कर सकते हो। तो इस ट्यूटोरियल के लिए मैं आपको लाइक ये इस हेड एसेसरीज़ के लिए कुछ बताता हूँ, तो कैसे इसे अप्लाई करते हैं। मैं इसको डिलीट कर देता हूँ, तो जस्ट इस मटेरियल को भी डिलीट करने के लिए जस्ट आपको डिलीट प्रेस करना है, ठीक है। तो सिलेक्ट करो, सॉरी सिलेक्ट करो एंड जस्ट डिलीट, ठीक है। तो ये डिफ़ॉल्ट मटेरियल ले लेता है। आपको एक मटेरियल क्रिएट करना है यहाँ से प्लस साइन से, ठीक है। और इसको आप हम रीनेम दे सकते हैं, जब फॉर एग्जांपल हेड एसेसरीज, ठीक है। मैं कुछ ऐसे नाम दे देता हूँ, ठीक है। और फिर हम यहाँ पर इमेज पर आएंगे, सॉरी जो हमने एक्सपोर्ट किया था सब्सटेंस पेंटर से, जो कि मैंने आपको प्रीवियस ट्यूटोरियल में बताया। आपको जस्ट सिलेक्ट करना है, सॉरी कहाँ गया हेड एस, ठीक है। और फिर यहाँ पर है, मैं इसको पिन कर देता हूँ। और जितने सारे हेड एस, जैसे ये हेड ए ओ है, तो यहाँ पे हमें ए ओ को पहले एक्टिवेट करना होगा। आप देख सकते हो यहाँ पे कुछ नहीं है, आपको इस ड्रॉप डाउन ऑप्शन में आके ऑक्लूजन ऑन करना है और फिर आपको क्लिक और ड्रैग करना है इस ऑक्लूजन में, ठीक है। और फिर इस बेस कलर को हम एल्बिडो मैप में डालेंगे। आप देख सकते हो यहाँ पे एल्बिडो है, तो यहाँ पे क्लिक और ड्रैग एल्बिडो में। यहाँ पर आप देख सकते हो हाइट की कोई ज़रूरत नहीं है, ठीक है, क्योंकि सब्सटेंस पेंटर हाइट भी जनरेट करता है, लेकिन इसमें Marmoset के लिए कोई ज़रूरत नहीं है। यहाँ पे देख सकते हो हेड मेटेलिक, तो ये मेटलनेस में जाएगा, ठीक है। और ये है नॉर्मल मैप, तो ये नॉर्मल मैप में जाएगा, ठीक है। और यहाँ पर है रफनेस मैप, हेड एसेसरीज, तो इस तरीके से एक मटेरियल बन जाता है एंड दैट्स इट. आपको यहाँ से फिर जस्ट क्लिक और ड्रैग करना है इस मटेरियल पर, इस मॉडल पे, तो ये इसलिए नहीं हो रहा शायद से क्योंकि ये लॉक है, आई थिंक सो। तो आप देख सकते हो आई थिंक ये लॉक है इसलिए नहीं जा रहा, तो ये चले गया। एक बार ये हो जाने के बाद हम लाइक लॉक को हम दोबारा कर सकते हैं ताकि मॉडल में कुछ फिर चेंजेस ना आए। तो बेसिकली ऐसे ही you know मैंने सारे सब कुछ जितने भी यहाँ पर है आप देख रहे हो सबको मैंने ऐसे ही किया। अगर आप राइफल को भी देखोगे तो वही है, normal map and albedo, roughness, metalness map, ठीक है। तो नेक्स्ट स्किन के लिए मैं कुछ बताता हूँ। फॉर एग्जांपल फेस है, ठीक है, तो इसको भी मैं समझ लीजिए मैं डिलीट कर देता हूँ यहाँ पे, ठीक है। तो आप देख सकते हो डिफ़ॉल्ट मटेरियल है यहाँ पर, और इस फेस का भी शायद से यहाँ पर आप देख सकते हो लॉक है, तो इसको मैं अनलॉक कर दूँगा जस्ट यहाँ पे क्लिक करके। मैं एक मटेरियल बनाता हूँ। अब यहाँ पे मैं लाइक एक नया मटेरियल नहीं बनाऊँगा, यहाँ से मैं बनाऊँगा एक स्किन, ठीक है। तो मैं स्किन यहाँ पर क्लिक करता हूँ तो एक स्किन मटेरियल आता है। तो यहाँ पे क्या है, हमारे पास और भी ऑप्शंस आते हैं जैसे स्कैटर मैप, ठीक है। तो ये डिटरमिन करेगा। तो मैं जस्ट आपको क्लिक और ड्रैग करके बताता हूँ। यहाँ पे मैं इसको फेस लो पे असाइन कर दूंगा। यहाँ पे आप कलर दे सकते हो, जो भी समझ लीजिए थोड़ा स्किन टाइप कलर दे देंगे इस तरीके का, ओके। और फिर आप यहाँ पे स्कैटर डेप्थ आप देख सकते हो कितना वैक्स लुक दे रहा है, ठीक है। तो सेम लाइक हम यहाँ पे मैप्स भी यूज़ करेंगे। तो ये फेस के लिए है, तो ये फेस का मैं क्लिक और ड्रैग करना है मुझे यहाँ पे, दैट्स इट। आई थिंक मैंने यही किया था। और कुछ फेस का मेटलिक वर्जन तो नहीं है, नॉर्मल मैप है इसका। तो जस्ट मुझे यहाँ पे नॉर्मल मैप में हेड का नॉर्मल मैप डालना है। तो आप देख सकते हो वो डिटेल लिया हुआ है। रफनेस मैप, तो रफनेस मैप में कुछ इतना कुछ खास है नहीं, आई थिंक वो जस्ट ग्रे कलर है और यही चीज़ है। एंड देन आप यहाँ पे like actually scatter map white होगा तो बेटर रहेगा। तो आप यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे एक्चुअली कुछ तो कलर का, हाँ यहाँ पे कलर है, तो इसको मुझे लाइक वाइट करना है तो वो कलर ले लेगा, राइट।
तो इस तरीके से you know, और आप इसको लाइक थोड़ा स्केटर डेप्थ दे सकते हो। आप देख सकते हो कैसे वो you know skin का वैक्सी लुक ले रहा है हल्का सा। तो इसको आप यहाँ पे वैल्यू दे सकते हो यहाँ पर। अब आते हैं रेंडरिंग पार्ट में, ठीक है। तो इन सबको मैं लॉक कर देता हूँ जब भी मैं लाइक रेंडर करना होगा तो मुझे। तो आप देख सकते हो यहाँ पे मेरे पास टर्न टेबल ऑलरेडी है। तो मैं यहाँ पे क्या करूँगा, यहाँ पर जो कैमरा है मेरा, जैसे मेन कैमरा है अभी, इसको मैं सिलेक्ट करता हूँ और यहाँ पर आप देख सकते हो you know यहाँ पर आप देख सकते हो सेफ फ्रेम जो कि लेंस में होता है, ठीक है। तो अगर आप इसको ऑफ करोगे तो ये इस तरीके से दिखाई देगा स्टार्टिंग में आपको। तो जैसे आप इसको क्लिक करोगे तो ये फ्रेम आ जाएगा और फिर आप यहाँ पे you know एक फ्रेम लेकर आप यहाँ पे प्ले बटन करोगे, क्योंकि ऑलरेडी हमारा सारा सब कुछ मॉडल जो है इस टर्न टेबल में है। इसको भी मैं लॉक कर दूंगा ताकि ये कुछ मूव ना हो। एंड जस्ट मैं यहाँ पे प्ले करूँगा तो आप एक प्रीव्यू देख सकते हो, ठीक है। तो मैं इसको पॉज कर देता हूँ, इसको मैं ज़ीरो कर देता हूँ। एक्चुअली ये ज़ीरो में ये स्ट्रेट है, ठीक है। तो इस तरीके से हम स्ट्रेट करने के बाद हम लाइक प्ले बटन करके यहाँ पे हम इस तरीके से रेंडर सॉरी प्रीव्यू देख सकते हैं। हाँ, और एक चीज़ मैं बताना था कि ये जो ग्रास है ये भी लाइक मेगा स्कैन का ही है, सिंपल है, जस्ट आपको लाइक क्लिक करना है और ड्रैग वही मैप्स आपको डालने हैं and then drag and drop, that's it, और आपको रिजल्ट मिल जाएगा, ठीक है। और समझ लीजिए आपने कुछ सब्सटेंस पेंटर में चेंजेस कर दिया और फिर आपने एक्सपोर्ट कर दिया तो ये अपडेट ले लेगा Marmoset Toolbag, ठीक है। समझ लीजिए आपने आपको कुछ मेटल में चेंज करना है और कुछ you know wear and tear डालना है, तो वो चेंजेस करके आपने अगर marmoset में उस मैप्स के you know folder में एक्सपोर्ट किया तो ये ऑटोमेटिकली रीलोड कर लेगा। तो चलिए यहाँ पे कुछ हम नए कैमरास बनाते हैं, ठीक है। तो मैं कंट्रोल you press करता हूँ ताकि you know सारे गाइड्स मेरे दिखे, ठीक है, जो आप व्यू में आ सकते हो और शो गाइड्स ऑन कर सकते हो। यहाँ पे मैं कैमरास ऑफ कर देता हूँ और नए कैमरास मैं यहाँ पर लाता हूँ। तो कैमरास बनाने के लिए काफ़ी आसान है, यहाँ पे आपको सिलेक्ट करना, आप दे-, आप देख सकते हो यहाँ पे न्यू कैमरा लिखा हुआ है, जस्ट आपको यहाँ पे क्लिक करना है तो एक नया कैमरा आएगा। आप यहाँ पर भी देख सकते हो कौन सा कैमरा है, ठीक है। इस कैमरा को आप नेम भी दे सकते हो, for example closeup, C L O S E U P zero two, पता नहीं लाइक ज़ीरो टू इसलिए दे रहा हूँ क्योंकि मुझे पता नहीं लाइक मैंने यहाँ पे सेम नाम का दिया है या नहीं, नहीं दिया है, तो लाइक सिर्फ मैं क्लोजअप भी रख सकता हूँ, ठीक है। और फिर आप देख सकते हो यहाँ पे भी क्लोजअप है और इस सॉरी तो इस क्लोज़अप के इस कैमरा में आप देख सकते हो यहाँ पे मेरे पास फ्रेम भी आएगा, सेफ फ्रेम, ठीक है। तो यहाँ पे मैं क्लिक करता हूँ तो एक फ्रेम आ जाएगा। हम यहाँ पे you know एक फ्रेम जो है लॉक कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल अगर मुझे सिर्फ एक इमेज निकालना है तो जस्ट मैं यहाँ पे रख के आप यहाँ पे इसकी फील्ड ऑफ व्यू भी चेंज कर सकते हो। अभी ये 25 है, ज़्यादातर पोर्ट्रेट में लाइक 50 या 80 तक अच्छा रहता है, तो 50 कर सकते हैं हम यहाँ पे, और थोड़ा क्लोज़अप ले सकते हैं इस तरीके से, ठीक है। और भी बहुत सारे ऑप्शंस है यहाँ, जैसे post effects you know presets है यहाँ पे, बर्न्ड, कूल, तो काफ़ी सारे कूल इफ़ेक्ट्स आप यहाँ पे आ, कर सकते हो। आप देख सकते हो काफ़ी अच्छा you know result भी देता है ब्लैक एंड वाइट में भी। तो काफ़ी सारे प्रीसेट्स है और आप यहाँ पे लाइक you know कर सकते हो। For example you know vignette यहाँ पे आप इस तरीके से कर सकते हो, कितना सॉफ्टनेस उसकी चाहिए उस तरीके से। और फिर आप यहाँ पे एक फ्रेम लेके आप यहाँ पे रेंडर में, और फिर आप अगर इमेज करोगे जिसका शॉर्टकट की है F11, तो वो इमेज जो है रेंडर हो जाएगा। लेकिन रेंडर करने से पहले हमें लाइक रेंडर सेटिंग्स भी जाननी होगी, जो कि मैं आपको आगे बताऊंगा। रेंडर सेटिंग्स पहले हम कैमरा के बारे में जानेंगे, ठीक है। तो कैमरा में it's like simple है, जस्ट आपको यहाँ पे देखना होगा कि you know vignette कितना होना चाहिए, या you know आपके हिसाब से आप यहाँ पे कर सकते हो कि आपके इसमें ग्रेन है तो आप थोड़ा ग्रेनिश ला सकते हो इस तरीके से, या, या आपका रेंडर जो है कितना सॉफ्ट होना चाहिए, वो आप सारी चीज़ें आप यहाँ पे कर सकते हो, ठीक है। और, और आप और भी कैमरास यहाँ पर लेकर आ सकते हो। तो, तो मैं फर्स्ट फ्रेम में आता हूँ यहाँ पे। तो मान ली मान लीजिए हमें लाइक टर्न टेबल निकालना है, तो हम यहाँ पे क्लिक करके प्रीव्यू देख सकते हैं कि ये कैसे you know render आ रहा है। तो एक बार हमें लाइक ये कैमरा और ये पोजीशन पसंद आती है, हम इसको लाइक लॉक कर लॉक कर देंगे जस्ट यहाँ पे क्लिक करके। तो ये लॉक हो गया, तो मैं कैमरा जो है मूव नहीं कर सकता, आप देख सकते हो, ठीक है। और, और भी कैमरा लेने के लिए हम यहाँ पे क्लिक करेंगे। फॉर एग्जांपल you know इस कैमरा को नाम दे देंगे बॉटम, मैं यहाँ पे शॉर्टकट लिख रहा हूँ बॉटम, और हमें लाइक बॉटम सिलेक्ट कर सकते हो। यहाँ पे मैं सेफ फ्रेम सिलेक्ट करता हूँ ताकि मुझे फ्रेम समझ में आए। और आप यहाँ से सिलेक्ट करके भी आप कैमरा में आके you know कर सकते हो कौन सा आपको कैमरा देखना है, ठीक है। यहाँ से भी जैसे हमने रिसेंटली बनाया क्लोज़अप, तो ये क्लोज़अप वाला आया, फिर यहाँ से कैमरा में बॉट बॉटम यानी बॉटम वाला आया। हम यहाँ पे टर्न टेबल देख सकते हैं इस तरीके से, ठीक है, एक बार आपको लाइक कुछ डायरेक्शन पसंद आती है, you know आप इसकी फील्ड ऑफ व्यू भी चेंज कर सकते हो, बॉटम की कैमरा की आप देख सकते हो, इसको आप 50 रख सकते हो या 80 रख सकते हो, डिपेंड करता है आपके सीन के अकॉर्डिंग। 80 रखना लाइक इतना अच्छा नहीं रहेगा, लाइक 35 भी ठीक रहता है। और आप यहाँ पे बॉटम में भी देख सकते हो, यहाँ पे टाइमलाइन है जो कि 0 से लेके 10 सेकेंड्स तक होता है। ठीक है, आप यहाँ पे फ्रेम्स बढ़ाकर भी आप यहाँ पे कर सकते हो, जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है 300, यहाँ पे आप 600 करोगे तो लाइक टाइम बढ़ेगा, आपको लाइक ज़्यादा डबल टाइम मिल जाएगा। इस तरीके से आप रेंडर कर सकते हो, लेकिन 300 ठीक है क्योंकि अगर एक बार आपने टर्न टेबल कर लिया तो फिर आप लाइक प्रीमियर प्रो में उसको नो उसको आप you know दो बार आप उसको लूप में घुमा सकते हो। चलिए कुछ एनिमेटेड कैमरा हम बनाते हैं। तो यहाँ पर मैं क्लिक करता हूँ इस कैमरा को, इसको नाम देता हूँ for example top to bottom, इस तरीके से। एंड then यहाँ पर मैं यहाँ पे सेफ फ्रेम ऑन कर दूँगा। यहाँ पे मेरा गोल है कि मैं टॉप से you know ऐसे बॉटम लेकर जाऊँ और प्लस ये जो है ये एनिमेशन भी होता रहे। तो मैं एक फ्रेम ले लेता हूँ, फॉर एग्जांपल यहाँ पर मैंने ले लिया। आप यहाँ पर देख सकते हो टाइमलाइन पर यहाँ पर की है, एक बार आपने प्रेस कर लिया तो एक्चुअली ये की होता नहीं, आप देखोगे यहाँ पे कुछ टाइमलाइन पे दिखा दिखा नहीं रहा है। आपको you know camera को थोड़ा सा हल्का सा मूव करना होगा इस तरीके से, ताकि यहाँ पर आप देख सकते हो यहाँ पे एक हल्का सा ग्रे लाइन आया हुआ है, शायद से आपको नहीं दिख रहा होगा लेकिन मुझे यहाँ पे दिख रहा है। ठीक है, यहाँ पे हल्का सा एक ग्रे लाइन आया है। ठीक है, एक बार आपने कर लिया एंड then last frame में आके you know जहाँ पे आपको पोजीशन चाहिए लेग की वो आप कर सकते हो। तो ऑटोमेटिकली क्योंकि हमारा की फ्रेम ऑलरेडी ऑन है तो अगर हम इसको प्ले करते हैं आप देख सकते हो इस तरीके से ये कैमरा जाएगा। ठीक है, तो पहले आपको लाइक कैमरा लेना है एंड then आपको ये की फ्रेम ऑन करना है और मॉडल को थोड़ा सा मूव करना है ताकि वहाँ पे की फ्रेम आ जाए। एंड then आपको लास्ट फ्रेम में आके वो बॉटम you know view आपको दिखाना है। तो अगर आप यहाँ पे प्ले करते हो तो कुछ इस तरीके से दिखाई देगा ये। ठीक है, तो ये आप देख सकते हो और ये लूपेबल है क्योंकि आप देख सकते हो यहाँ पे हम यहाँ से रेंडर भी कर सकते हैं आगे। तो इसी तरीके से लाइक मैं इसको सारे को डिलीट कर देता हूँ, तो इसको मैं डिलीट डिलीट और डिलीट, और आप देख सकते हो काफ़ी सारे यहाँ पे मेरे पास कैमरा है, बॉटम टू टॉप है, जैसे आप उस वीडियो में आपने देखा होगा।
ठीक है, ये कुछ कैमरा है, ठीक है, इसको मैं पॉज कर देता हूँ। और भी कैमरास देखते हैं, cameras top to you know top वाला है इस तरीके से। ये सारे सब कुछ लाइक मैंने टर्न टेबल में ही लिया है। तो आई होप आपको कैमरास के बारे में पता चल गया है। तो हम आते हैं नेक्स्ट रेंडर में, क्या हमें सेटिंग रखनी चाहिए। मैं यहाँ पे जनरली टर्न टेबल ही रखूँगा अभी कैमरा के लिए। तो ये भी लॉक्ड है आई थिंक सो, राइट। और आप देख सकते हो ये टर्न टेबल है। तो क्या सेटिंग रखनी चाहिए हमें यहाँ पे, तो यहाँ पे आपको एक नया ऑप्शन दिखाई देगा Marmoset Toolbag 4 में, यूज़ रे ट्रेसिंग। जस्ट आपको क्लिक करना है तो ये थोड़ा रियलिस्टिक शेडोज़ के साथ हमें देता है, और लेकिन इसका जो कंप्यूटिंग टाइम है बहुत ज़्यादा है, ठीक है। तो जैसे मैं प्ले करता हूँ तो अभी तो फ़िलहाल ये प्ले हो रहा है, लेकिन जब आप रेंडर करोगे तो लाइक ये काफ़ी ज़्यादा वक्त लेगा, ठीक है। आप यहाँ पे बाउंसेस आप देख सकते हो, मैंने क्या सेटिंग्स रखी थी, बाउंसेस ज़्यादा रखी थी, ये जनरली वन रहता है, वन या टू रहता है, I don't know. मैंने इसको फोर रखा है। और नेक्स्ट शेडो क्वालिटी आप यहाँ पे मेगा रख सकते हो या हाई रख सकते हो, ठीक है। जितना आप ज़्यादा रखोगे उतना टाइम लेगा रेंडरिंग करने के लिए। और रेस्टर में कुछ नहीं रखना है। ऑक्लूजन है, ऑक्लूजन आप देख सकते हो, एम्बियंट, ये सबको लाइक आपको ऑन रखना है ता, ताकि आपको लाइक कॉन्टैक्ट शेडो मिले, ठीक है। ये हो गया, उसकी स्ट्रेंथ कितनी होनी चाहिए आप यहाँ पे डिटरमिन कर सकते हो, ठीक है। लोकल रिफ्लेक्शंस को भी ऑन रखना है, ठीक है। तो ये सारी सेटिंग्स मैंने रखी है। और कौन सा पाथ है वो आप वीडियो प्रोजेक्ट में आप सेट कर सकते हो, ठीक है। आप, अगर आपको वीडियो निकालना है और क्या आपको you know image की you know path रखनी है, आप यहाँ पे भी सेट कर सकते हो, ठीक है। आप यहाँ पे रेजोल्यूशन सेट कर सकते हो, यहाँ पे काफ़ी सारे प्रीसेट्स आप देख सकते हो। यहाँ पे आप सिलेक्ट करके you know फिर आप एट के तक भी रेंडर कर सकते हो यहाँ पे। तो जितना ज़्यादा आपका रेजोल्यूशन रहेगा उतना ज़्यादा you know वक्त लेगा वीडियो रेंडरिंग में और इमेज में भी, ठीक है। और यहाँ पे आप ज़्यादा से ज़्यादा लाइक टू फिफ्टी सिक्स या फाइव वन टू रख सकते हो, काफ़ी अच्छा है। डी नॉइज़ स्ट्रेंथ यानी ये आपके सीन में से नॉइज़ निकालेगा। आप देख सकते हो यहाँ पे जब भी मैं यूज़ रे ट्रेसिंग यूज़ करता हूँ तो यहाँ पे रेंडर होना शुरू होता है। आप देख सकते हो छोटा सा ये ग्रीन जा रहा है, ठीक है। तो अगर मैं इसको ऑफ कर दूंगा तो ये यहाँ पर नहीं रहेगा, ठीक है। तो आप देख सकते हो थोड़े सी चेंजेस में थोड़ा सा इसको रोटेट करता हूँ और यूज़ करके देखता हूँ, यहाँ पे कुछ आपको यहाँ पे कुछ चेंजेस दिखाई देगा, ठीक है। तो वो शेडो कैलकुलेट करता है, काफ़ी अच्छा रिजल्ट देता है रे ट्रेसिंग, ठीक है। और कौन सा कैमरा आपको, कौन से कैमरा से आपको रेंडर करना है तो आप यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हो। और लाइक अगर मेरे को टर्न टेबल भी करना है, बॉटम भी करना है, इन सारों को आप सिलेक्ट करके आप you know render कर सकते हो। जस्ट आपको रेंडर वीडियो करना है, आपको यहाँ पे रेंडर में आके ऑल वीडियोस करना है या एफ फाइव आप प्रेस कर सकते हो, तो सारे वीडियोस आप रेंडर कर सकते हो। आप देख सकते हो वीडियो की क्वालिटी मैंने टू के रखी है। तो इस Marmoset Toolbag के फोल्डर में भी आप देख सकते हो मैंने यहाँ पे रेंडर का डाला है। यहाँ पे इमेजेस है, जितने भी मुझे सारे इमेजेस रेंडर करने में मैंने यहाँ से किया है, और जितने सारे वीडियोस है वो मैंने यहाँ पर you know export किया है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो मैं एक वीडियो ओपन करके दिख-, आपको दिखाता हूँ। फॉर एग्जांपल ये टर्न टेबल वाला है इस तरीके से। तो ये एक ही लूप है, यानी ज़ीरो टू टेन सेकेंड्स, ठीक है। तो ये एक लूप आपका हो गया। तो मैंने यहाँ पर एडोब प्रीमियर प्रो यूज़ कर रहा हूँ। मैं यहाँ पे मैं यहाँ पे न्यू आता हूँ, प्रोजेक्ट करता हूँ यहाँ पे, एंड then ओके कर देता हूँ, सबको लाइक डिफ़ॉल्ट कर देता हूँ। Already exit overwrite, okay yes. तो ये ओपन हो जाने के बाद हम लाइक इन वीडियोस को ड्रैग एंड ड्रॉप कर सकते हैं, ठीक है, जैसे हमें चाहिए। तो मान लेते हैं वो टर्न टेबल है हमारे पास, तो ये सम-, समझ लीजिए दो है, जस्ट आपको क्लिक और ड्रैग करना है यहाँ पे। तो ये आप टर्न टेबल देख सकते हो यहाँ पे, ये एक लूप हो गया, ठीक है। अगर आपको दोनों लूप चाहिए तो आप आई थिंक कंट्रोल से आप ले सकते हो, और एक सॉरी ऑल्ट से ले सकते हो आप दूसरा लूप, ठीक है। और ये आप ऐसे इस तरीके से स्नैप कर सकते हो। तो आप देखोगे कितना सीमलेसली लाइक ये दो टर्न टेबल आ जाता है, ठीक है। और आप बैकग्राउंड में लाइक साउंड भी डाल सकते हो अगर आपको डालना है इफेक्ट के हिसाब से। मैं प्ले करता हूँ यहाँ पे, फिर ओ सॉरी वो वही आ गया, सॉरी ये ऊपर वाला क्लोजअप वाला समझ लेते हैं। तो एक बार यहाँ से प्ले हो गया एंड देन ये टॉप वाला, और बैकग्राउंड में आप यू नो आपने म्यूज़िक सुना ही होगा मेरे, अ, वीडियो में। और प्रीमियर में काफ़ी आसान है यहाँ से एक्सपोर्ट करना, just file you know file and then export media, यहाँ से आप करोगे और आपको लाइक पाथ देना है कहाँ पर आपको देना है। हमेशा फॉर्मेट जो है H two dot two six four रखना है, मैच सोर्स सब कुछ लाइक मैच सोर्स में ही रखना है। आप देख सकते हो यहाँ पे जो क्वालिटी है आप ये यहाँ पर लॉक्ड है, जो है 2560 से 144, यानी ये टू के रेजोल्यूशन है और आपको जस्ट यहाँ पे एक्सपोर्ट करना है। सो दैट्स इट गाइस, ये था मेरा फुल प्रोसीजर कैसे मैंने इस, uh, इस Sergeant इस मॉडल को बनाया है। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगे और इन्फॉर्मेटिव लगे तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए, क्योंकि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है इस वीडियो को लाइक करना, ताकि आपको मेरे जितने भी आने वाली वीडियोस है उसका आपको रिकमेंडेशंस मिले, ठीक है। और शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ ताकि उन्हें हेल्प हो सके अगर उन्हें इस तरीके का कुछ जानकारी अगर उन्हें हासिल करनी है तो। और सब्सक्राइब कीजिए अगर आप इस चैनल पर नए हैं, और उस नोटिफिकेशन बेल को भी आप प्रेस करिए ताकि जब भी मैं अपना वीडियो नया वीडियो डालूँ तो आपको उसकी नोटिफिकेशन मिले, ठीक है। तो take care guys, see you in your next video.